कि अब हम इस्टोग्राम के लिए हमें इसको पीछे करना पड़ेगा कि सबसे पहले हमने इसको पीछे कर लिए उसके बाद हमें चाहिए विट्स तो पहले की विट्स अगर हम देखें तो वह होगी 10 के 0.5 से लेकर 10.5 तक भी जो विट्स है वह 10 है 10 सारी विट्स हमने लेख लिए अब नंबर अब डेज हमारे पास बिसिकली फ्रिक्वेंसी होता है बिसिकली टोडल एरिया और हाइट निकालने के लिए हम एरिया को विट्स से डिवाइट कर देते हैं तो डिवाइट करेंगे तो हमारे पास हाइट आ जाएंगे तो हमारे पास टावर्स की हाइट आ गए तो जब अपने टावर्स की हाइट निकाल ली है तो अब टावर्स बनाना तो मसले की बात ही नहीं है यह हमारा वाय paradox अगया इस पर दिम टावर की हाइट रखेंगे और यह हमारा 1ip000 टर तक और इसकी हैट की हमने 1.8 next tower हमारा 10.5 से लेकर 15.5 तक और इसकी height है हमने 4.8 then third tower हमारा 15.5 से 30.5 तक है और इसकी height रख्की हमने 2 then हमारा tower है 30.5 से लेकर 50.5 तक और इसकी हाइट रख्की हमने 1 and then हम लेगा इसको 60.5 तक और इसकी हाइट रख्की हमने 0.8 अब सवाल आपसे है कि हमारी greatest inter-quartile range क्या है तो greatest हो या smallest हो आती Q3-Q1 से ही है तो greatest और smallest से क्या मुराद है 75 में से 25 वैल्यू माइनस होती है हमारी 75 वैल्यू लाए कर रही है 30 से 50 वाले इंटर्वल में तो 75 वैल्यू 31 से 50 वाले इंटर्वल में लाए कर रही है अगर मुझे IQR बड़ी चाहिए तो मैं इस इंटर्वल की सबसे बड़ी वैल्यू लोगा कि 0.5 क्योंकि अगर मैं छोटे नंबर में से बड़े नंबर को माइनस करूंगा तो वैल्यू लोएस्ट आएगी अगर मैं बड़े नंबर में से छोटे नंबर को माइनस करूंगा तो वैल्यू ग्रेटेस्ट आएगी इसी तरीके से 25 वैल्यू जो है वो मेरे पास लाए कर रही है 10.5 से 15.5 वाले इंटर्वल में और मैं यहां से सबसे छोटी वैल्यू लोगा ताकि जब मैं सब्ट्रेक्शन करूं तो मेरी जो डिफरेंस है आईट्यू आर है इंट्रकॉर्टाइल फ्रींज है वो बड़ी से बड़ी आएगी इसी तरही के से अब कम्मुलिटिव फ्रिक्वेंसी के लिए हम वर्किंग कैप है कम्मुलिटिव फ्रिक्वेंसी अगर हमारे पास हो तो हमें आसानी हो जाती है अगर हमसे आईक्यू आर की रेंज पूस ली जाए तो लोएस्ट से अगर हम आईक्यू आर निकालें लोएस्ट आईक्यू आर कैसे निकलेगी कि 75 वाला जो इंटर्वल था वहां से मैं सबसे चोटी वैलू ले लू और जो 25 था उस वाले इंटर्वल से मैं सबसे बड़ी वैलू ले लू तो ये मेरे पास आजाएगी लोएस्ट आईक्यू आर तो अगर मुझसे वह आईक्यू आर की रेंज पूछ रहे हैं तो वह 15 से लेकर 40 तक हो सकती है तो यह मैं आपके सामने जो सबसे आखरी चीज दिखाईए दर दोबारा से देख लें इसको कि अगर मैं यहां से 31 और यहां से 15 लोगा तो यह डिफरेंस छोटा आएगा और अगर मैं यहां से 50 और यहां से 11 लोगा तो यह डिफरेंस बढ़ा आएगा तो मेरी लोएस्ट आईक्यू और इसकी वज़ा से चेंज हो रही है क्याई बात समझागी क्याई आएगा तो मैं करवा चुका हूँ वारा क्यों गए क्ये सवाल ग्रोशा बश्ट स्वाल ग्रोशा बश्ट तो स्ट्रम लीफ वाला है स्ट्रम लीफ वाला किवन इससे लेकिन मुझे निकालना मीडियन और इंट्रकॉर्टाइल रेंज आती है कर सकते हो पुशेशिरते हो तो यह तो सिखाया वैंगा नो बूल कहीं अच्छा दो चार मिनिट लगाओ नहीं आएगा तो मैं कराओंगा कराओंगा आता है कर दो पुशेशित आता है कर दो चार मिनिट रेंट कर दो तो कर दो कर दो कर दो झाल झाल आप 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 सर आपक रवादे चाप मेडियन के लिए मुझे चाहिए होती है मिडल वैल्यू पहले काउंटिंग कर लो यह कितने नंबर्स दिखे हैं तो अगर मुझे कि काउंटिंग करनी पड़े तो ए में कितनी वैल्यू नहीं नाइंटीन है नाइंटीन है कि तो वह एट तू थी आ रही है मतलब 23 का एट आ रही है यह ठीक है पात समय जा रही है पात समय जा रही है करो गिंदी करो होगा 0.238 के अब इंटर कॉर्टाइल रेंज निकालनी है तो कॉर्टाइल वन निकालना पड़ेगा मुझे मडल वैल्यू तो याद आ रहा है चेप्टर के शुरू में कराया था हमने तो टोटल नाइंटीन वैल्यूज है तो मिडल वैल्यू हमारी होती है मीडियन अब लोवर हाफ में नाइन वैल्यूज रह गई अपर हाफ में नाइन वैल्यूज रह गई है इन नाइन वैल्यूज में जो मिडल वैल्यू है वो फिफ्ट है वैल्यूज वैल्यू तो फिफ्टीन वैल्यू ले ली और मुझे इंटर कॉर्टायल रिज निकालनी है तो वो क्यू थ्री माइनस क्यू बन से निकलेगी क्या यह वात समझा रही है जी सब्सक्राइब का स्क्रिंशॉट ले लें सेलुशन नोट कर लें जी सब्सक्राइब कर दो लें मिस भूह वात समय वाता है जी सब्सक्राइब कर दो दो हो गया सर अब इस कोशन में वो कह रहे हैं इस गिवन दाट मशीन भी का जो मीदिया ने तो 0.232 ए लोवर कॉटाइल भी दियावा अपर कॉटाइल भी दियावा अब बॉक्स इंविस्टर बनाने के लिए जरह मुझे बताओ कि क्या क्या चाहिए उतारी सही यह तो मैं नहीं बनाई भॉक्स इंविस्टर नहीं बढ़ाया मैं नहीं जा हो गया प्रेशा पड़ाया था अच्छा मैं दिलाता हूं देखो बॉक्स और विस्टर के लिए मुझे चाहिए होती है इनीशियल वैल्यू मेरे पास का है यहीं कितनी है विरो पॉइंट विटो जीडरों को पाइनल वैल्यूंट चाहिए विटो पोइंट नेंट पॉइंट टूपाइफ पोटन लूंग कर नेंजरी वैल्यूंट वैल्यूंट यह आई प्रिंट्स में चैक्छोंगे अ इनिचेल वैल्यू, फाइनल वैल्यू, थाई वैल्यू, फाइनल वैल्यू, Q3 और मिडियन जाया तक बास समझावल? जी सेथ तो मेंने plotting लेखनी है plotting मैंने अपनी आपर कड़ भी 0.21 से लेकर 0.25 तक मैंने मार्क कड़िया अब मेरी इनिशियल वैलु एक ही क्या थी 0.2113 मैंने उसको मार्क किया और मेरी फाइनल वैलू थी 0.256 मैंने उसको मार्क किया मेरा था 0.232 अभी निकाला था मैंने बल्के मशीन नहीं पहला है क्यों इन उनने 0.4 क्यों 3 दिया है 0.24 क्या ये मार्किंग समझा रहे हैं कुशर ये में करना ji होता है कि क्यूवन और क्यूठी को बाक्स करना होता है मीडियन के साथ और इनिशल और व्रड औरसे ओंधन के रहे हैं कि क्य यह बाद समझे है? क्या होतार मैं क्यूवन और क्यूठी से ब्ॉठ साओं योbabś योज अ मिला फाल था तो यह बीगा एक वैल्यू 0.22 से लेकर 0.25 तक यह मीडियन वैल्यू 0.238 यह क्यों वैल्यू 0.231 यह क्यू 3 वैल्यू 0.245 बॉक्स बनेगा क्यू 1 प्यू 3 और मीडियन का और आप लाइन बनती है इनीशियल और फाइनल की काई बात समझाते हैं जी स्क्रीन शॉट ले लिए इसका ले लिया सर्थ अगर आपका मीडियन बीच में हो और क्यू वन क्यू थरी समेट्री के विलकुल वीच में हो इसको हम स इमेट्र्डिकल टेटा कहते हैं कि अगर क्यू ठीद कि टू से करीब हो उन्हें को इसको हम नेगैटिटिव इसक्यू करते हैं अगर q1 q2 से करीब हो तो इसको हम positive rescue data कहते हैं तो अगर हम a data देखें तो वो समिंटर करें अगर हम b का data देखें तो वो q1 से करीब है तो अगर q1 से करीब है तो उसको हम क्या कहते हैं कि यह बात हमें पता होने चाहिए जब q3 दूर होता है तो पॉसिटिव स्क्यूड और जब q1 दूर होता है तो नेगेटिव स्कूड इसके इंशॉट ले लाएं तो कर चुके हैं हम यह भी कर चुके हैं तो अल्ला के करम से अल्ला के फदल से हमने यह चैप्टर अलम्दलिल्ला खत्म कर लिया है तो अपने क्लास में हम करेंगे इसके पास पेपर्स को डिसकास मजीद तो जो होंवर्थ के लिए कोशन्स दी हैं करेंड़ी वो करें ताकर मंडे को माउपकी प्रॉब्लम्स को डिसकास करते हैं ठीके जनाब को किसे अला आपस बताए अला आपस